जब भी वीकेंड आता है वीकेंड पे हमारे पास में का उपरचुनिटी आती है जहां पर हम चार्ट्स को जाद अच्छे से अनलाइज कर पाते हैं वहां पर हम उसको एक वीक टाइम पे डेले टाइम पे डिफरेंट सेटप में हम उसको देख पाते हैं और उससे हमें ये पता चलता है कि हमारा आगे का जो आउटलुक है वो क्या रहेगा हमेशा हम कोशिश करते हैं कि आगे का आउटलुक पहले समझ के चलें देखें कोई भी इस वर्ल्ड में मार्केट को ना तो टेम कर सकता है ना ही प्रेडिक कर सकता है लेकिन एनलाइज डेफिनेटली किया जा सकता है चार्ट आपके सामनी है उसके थुरू आप बहुत सारे चीजों को आराम से अनलाइज कर पाते हैं तो वहाँ पर आपको करना क्या होता है आपको यह देखना होता चार्ट में इस time पे current time frame पे current setup पे current closing पे क्या-क्या opportunity हमारे लिए हैं और अगला week या आने वाले कुछ मन्त हमारे लिए कैसे रहने वाले हैं तो अभी मैं notice कर रहा था अब आपके पास different setup होते हैं जैसे हम moving average के basis पे trade लेते हैं या chart का analyze करते हैं moving average के अलावा हमारे पास में classic patterns होते हैं फिर हमारे पास में retracement levels होते हैं कुछ support resistance या zone बनते हैं maybe हम candle के basis पे trade करते हैं तो मतलब अलग अलग तरीकी होते हैं इसके अलावा हमारे पास में होता है यह five तो मैंने बता दिया उसके अलावा हमारे Dosky हमारे में होता है classic pattern के साथ में हमारे पास harmonic patterns भी होती हैं और event based हमारे मूपमेंट भी होती है तो अब अगर हम सारी चीज़ों कलब करते हैं तो कहीं ने कहीं एक अच्छी clarity हमें दिख जाती है, तो इस टाइम पे मैं जो फाइनल अभी वीडियो बनाने से पहले, I was just looking at all the charts, मैं manually chart को study करता हूं, क्योंकि जो जैसे हमारे पास harmonic patterns जो होते हैं, harmonic patterns में कोई ऐसा tool नहीं बना है, जो हमें सारे patterns बना के दे दे, कि इसमें हमें यह चाहिए, इसमें हमें ही चाहिए, उसको हमें manually ही करना पड़ता है, तो I was just going through all these, मैं भी आपको chart दिखाऊंगा, I was going through all these like harmonic patterns, वहां से एक बड़ी classic चीज मुझे पता चली, लेकिन मैं आपको ऐसे नहीं बताऊंगा, वह मैं आपको chart के तुरू बताना चाहूंगा, ताकि आप भी देख कर उसको समझ सकें, चले chart के ओपर चलते हैं, And friends, if you haven't subscribed my channel yet, go and subscribe to it, नीचे जाएगा, subscribe button पर click किजएगा, और वीडियो में आगे बढ़ियेगा, और आप हमें join कर सकते हैं हमारे telegram, हमारे twitter और instagram पे भी, आप जल्दी ही चोड़ी short video लेकर आएगे, ताकि थोड़ी time frame में काफे चे information आप दे सकें, चलिए आगे बढ़ते हैं, अब यह आप screen पर चार्ट देख रहे हैं, यह Nifty का daily time frame का चार्ट है, आप देखेंगे, इस चार्ट में मैंने कुछ tools plot किए वे हैं, जाधा तर मैं indicator यूज़ नी करता, मतब अगर बात करें, तो आज से 50 years पहले, और आज भी वो book उतनी ही relevant है, जो 50 साल पहले थी, सोचिए हम कहते हैं कि technology change हो गई, नई setup आगे, मैं कहता हूँ कुछ भी नया नहीं आया है, जो 50 साल पहले था, आज भी वही है, कोई change नहीं हुआ, बस आपको different format में, जैसे orange का lollipop है, strawberry का हो गया, apple flavor हो गया, वो flavor आपको पकड़ाई जा रहे हैं, लेकिन basic क्या है, lollipop ही है, मतब समझेगा, core जो हमारी trading होती है, वो आज भी वहीं है, बैस उसको अपना नाम करने के लिए different format में, अब जैसे जो मेरे चार्ट पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको Fibonacci retracement नज़रा रहा है, एक यह blue line आपको नज़रा रहा है, और नीचे की तरफ आपको red line होगा, और नीचे की तरफ आपको red line होगा, यह सारे के सारे tools हैं, मैं यह देखना चाहता हूँ कि market में इस टाइम पर क्या-क्या movement अवेलेबल और market इस टाइम पर खड़ा कहा है हमारे लिए, अब देखिए, notice करें हम बात को, तो market को आपने भी सुना होगा, elite wave theory के साथ में connect किया जा ताकि market elite wave theory के accordingly काम करती है, elite wave theory क्या कहती है, elite wave theory यह कहती है कि market में 5 rising wave होती है और 3 correcting wave होती है, जिसको आप कहते हैं 5 plus 3 elite wave theory, तो notice करें यहाँ पर यह जो हमारा blue line है, इस blue line के accordingly भी अगर last में देखेंगे, तो you will see something like this one, देखें, यहाँ पर जो यह retracement के accordingly, यह 16,400 का line दिखा रहा है, और जो हमारा rising wave था, जो 5 wave था, 1, 1, 2, 3, 4, ठीक है, उपर जाने के बाद में, यह नीचे से फिर होता है, उसको हम x बोलते हैं basically, x, 1, 2, 3, 4, and 5, 5 का मतलब top बन गया, top के बाद में 1, first correction, थोड़ा सा retracement 2, और further correction 3, इस time पे, चाहे मैं उसको बड़े time frame पे चूज करूँ, चाहे मैं छोटे time frame पे देखू, मतलब weekly time frame पे चेक करूँ, या हम daily time frame पे चेक करें, दोनों तरफ यह कह रहा है कि, इस time हम corrective wave के अंदर हैं, मैं आपसे बार-बार आगा कर रहा हूं, कि प्लीज अपने profit को बुक करना शुरू करें, अब यहां पर इसको support करने के लिए भी हमारे पास बहुत सारे चीज़ें हैं, एक चीज हमारे पास में है, आने वाला budget और coming result season, तो उसके accordingly तो definitely कर सकते हैं, यहां पर सर्फ इतना ही नहीं है, तो मैं आपको सर्फ Nifty का चार्ट दिखा रहा हूं, अगर देखेंगे, तो यहां से correction नजर आ रहा है, जो लेकर जाएगा 16400 तक, आपको याद है, हम कुछ time पहले 16400 का target लेके बैठे वे थे, अब यह इतना जल्दी achieve नहीं होता है, time लगता है, बट यह हो जाएगा, और यहां पर अगर आप देखेंगे, यह level है 18300 का, आप समझ गए होंगे, या तो 18300 को Nifty break करें, तो कुछ बात बनेगी, नहीं तो आपका अगला target 16400-500 का आएगा ही आएगा, आप यहां पर कोई कुछ भी बोले, जो chart इस ताइम बता रहा है, आपको उसके उपर लाए करना चाहिए, यहां पर या तो 18300, या फ़र 16400, बस हमें इसके अलावा कुछ नहीं सोचना चाहिए, अब बहुत सारे comments, जैसे आप भी मुझे comment करके बताएगा, बहुत सारे comments आप भी देखती होंगे, 19000 जाएगा, 19500 जाएगा, हम कब से लड़ रहे हैं कि भाई, अभी कोहीं नहीं जाने वाला, अभी पूरा 2022 तो कहीं गया नहीं, यह हमने January या February लास्ट येर बोला था, फिर से अभी बात कर रहे हैं आप से, कि अभी कोई ऐसा chance नहीं है, कि market rise करे, थोड़ा बहुत ये उपर नीचे होता रहेगा, इसको rise नहीं बुलाता है, rise बुलायाता है, कि market भागती चली जाए, यह जो correction आप देख रहे हैं, जो 16500 की correction है, मैं यह कहा रहा हूँ, आप यह बोलिए कि, सब मिलकर, अगर correction करके, 16500 तक ले आएंगे, उसके बाद जो market भागेगा, अगले 5-6 साल तक नहीं रुकेगा, जो पैसा लगाना है, मतलब उसके बाद आपको knowledge है, नहीं है, जिस stock में डालेंगे, सारे stock काम करेंगे, अपकोर्स, वो वाले नहीं, बरवाद वाले, अच्छे stock जोने, अभी recent में rise किया था, correction जात correct किया, उन stock में पैसा डालेंगे, सारे के सारे stock rise करेंगे, अब मैं यहाँ पर कुछ और भी चीज़ चेक कर रहा था, जैसे वन वीक के time frame में देख रहा था, वहाँ भी यही situation आ रही है, अगर आप देखेंगे situation में, यहाँ भी अगर देखेंगे, तो यहाँ पर यह आपके पास में, five wave theory यहाँ भी बन चुकी है, चलो वहाँ तो हमारा daily में, one और two भी बन गया है, अब हम C का wait कर रहे है, as per the weekly time frame, A भी नहीं बना है, और यहाँ देखेंगे, पहला target 17,400 है, second target 17,000 है, six जो है, third target इसमें, 16,400 के आज, 16,500 के आज पास है, it's fine, अब मैं आपको कुछ और दिखाना चाहता हूँ, देखेंगे, यहाँ पर हमारे पास में, यह कौन सा है, यह श्रीराम फाइनेंस, देखेंगे, यहाँ भी पूरा-पूरा पैटर्न बन चुका है, A, B बन चुका है, C की तरफ जा रहा है market, या तो वो B को क्रॉस करेगा तब, उपर देखेंगे, यह कौन सा है, उगार शुगर भी, यह तो थोड़ा सा इसमें, इसमें करेक्शन में लग रहा है, बढ़िया वाला है, फूर्थ वेव में है, यहाँ तो फिफ्ट वेव बनने की उम्मीद है, शुगर इंडिस में ऐसे पे इच्छी काम कर रहे है, MRF में भी देखे, A, B, शुरू हो गया है, 5 से लेके, A और B, C तक जा रहा है, और मैं आपको unlimited stocks दिखा सकता हूँ, नज़र अखेगा, मैं यहाँ बैंक निफ्टि का देखेंगे, यहाँ आपको ऐसे नज़र आ रहा है, मैं आपको unlimited stocks दिखा सकता हूँ, 90% stocks, हाँ, यह Honeywell Automation में, हमारा पूरा-पूरा जो complete हो चुका है, इस तरह से अगर आप चेक करेंगे, तो maximum stocks, maximum trades, cement sector, अभी मैंने recently post किया था, वहाँ पर cement के बारे में बात किया, तो देखे, cement sector में अच्छी moment आने वाली है, और India, यह है 3M India, यहाँ भी पूरा हो चुका है, so what I am trying to explain here is, अभी please, किसी भी बड़े stock में मत फसियेगा, किसी भी बड़ी moment को दिमाग में रखके, या उमीद करके मत फसियेगा, because hope is going to definitely के लिए, मैंने बहुत सारे stocks हुठाए थे, मैंने लगबख इस अभी last 1-2 hour में, 100-200 stocks को मैंने लाइज किया था, और तब मैंने डिसाइड किया कि यह वीडियो में आपके लिए बनाओ, because यहाँ पर बहुत सारे information है, जो हम share कर सकते हैं, यह क्या है, ultra tax cement, cement sector में काफी अच्छी moment आने वाली है, श्री cement देखिए, वो अपनी पूरी correction कर चुका है, ultra tax cement देखिए, 4th wave में 5 वा बढ़ेगा, तो मतलब यहाँ पर definitely हम सोच सकते हैं, 10,000 का target देख रहा हैं यहाँ तो, तो अब just going through all these charts, and I found that most of the chart, the brands जिनकी बात करूँगा, वो अभी हमारे 5th wave में एटके वे हैं, 5th और उसके बाद में correction wave में एटके वे हैं, मैं 5th wave नहीं कहूँगा, let's keep it very simple, वो हमारे correction wave में एटके वे हैं, और जब तक यह correction पूरा नहीं होता, जब तक यह correction पूरा नहीं होता, मैं चाहूँगा आप कोई भी नए investment ना करें, until then, आप trading पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, आप intraday कर सकते हैं, खुब सारा, आप option में trade कर सकते हैं, आप weekly strategy बना सकते हैं, लेकिन अभी अपना कोई पैसा investment के लिए block ना करें, और guys, hope this information will be useful for you, आने वाले वीडियो में मैं आपको harmonic patterns के बारे में थुरह समझाऊँगा, और ये elite wave theory क्या है, वो ही आपको definitely बताऊँगा, और until then, take care guys, और जाने से पहले like और subscribe का ना मत बोलेगा, I'll see you into my next video, have a nice day, take care, bye-bye.